नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब की मेंस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आपसे थोड़ी देर पहले CGPDTM की वेबसाइट पर सिटी इंटीमेशन स्लिप का नोटिस एक आ चुका है। वहां पर लिख के आ रहा है कि this is live now, ये लाइव हो चुका है। आप वहां से जा करके अपना एडवांस सिटी इंटीमेशन स्लिप जो है इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। मुझे एक चीज़ ये नहीं समझ में आ रही है कि एनटीए ऐसी सिली मिस्टेक्स बार बार क्यों करता है। मतलब कि ऐसा लग रहा है कि एनटीए एक मजाक हो गया है। क्या ये एजेंसी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी ही नहीं लेना चाहती है, या बस जैसे समझ में आया जैसे तैसे इनको दे दिया गया कि तुम्हें ये रिक्रूटमेंट कंप्लीट करना है, कि वो होता है ना कि वो बस कबाड़ में भर दिया गया, जैसे चाहे जैसे चाहो जो करो, बस किसी तरह से रिक्रूटमेंट कंप्लीट करो। छोटी छोटी सिली सिली मिस्टेक्स, कभी ईयर कुछ और डाल देते हैं, कभी डेट कुछ और डाल देते हैं, कभी लिंक एक्टिव नहीं होता, कभी आधे बच्चों का रिजल्ट आता है, कभी नहीं आता है। शायद इसी के लिए जानी जाती है एनटीए, जिसका नाम है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। और इतनी अच्छी अच्छी मिस्टेक्स ये करती हैं, हम आपको दिखाते हैं। देखिए, ये इन्होंने मेंस का अभी थोड़ी देर पहले advance information for allotment of centre city to the applicant, और यहाँ लिखा हुआ है मेंस एग्ज़ाम, ठीक है ना, क्लियर लिखा हुआ है यहाँ पर मेंस एग्ज़ाम। ऊपर देखिए, पढ़िए क्या लिखा हुआ है, advance information for allotment of centre city to the applicant mains exam. और यहाँ पर ज़रा आप डेट ऑफ एग्जामिनेशन देखिए, 21 दिसंबर 2023 डेट ऑफ एग्जामिनेशन इन्होंने क्या किया है, प्रीलिम्स का दे दिया। मतलब इन्होंने क्या किया, इन्होंने जल्दबाजी में ये लिंक तो एक्टिवेट कर दिया है, लिंक एक्टिवेट कर दिया है कि लो भैया तुम लोग डाउनलोड कर लो, लेकिन उन्होंने जो उसमें चेंजेस होने चाहिए थे वो चेंजेस नहीं किए। हो सकता है कि जो सिटी ऑफ एग्जामिनेशन हो ये आपका यही रहे, डेट ऑफ एग्ज़ाम जो है ये आपका यहाँ पर 25 जनवरी 2024 हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए, जैसा कि पहले होता आ रहा था, अभी तक आपको पता है CGPDTM जब मेंस का एग्ज़ाम होता था, इसके पहले 2018 में चार मेजर सिटीज़ में, जो मेट्रो सिटीज़ थी आपकी, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, वहीं पर होता था। लेकिन इस बार देखिए इन्होंने क्या किया है, हो सकता है अभी तक के अकॉर्डिंग, जो अभी तक ये स्लिप आया है उसके अकॉर्डिंग आप देख लीजिए कितने बजे डाउनलोड किया गया है, दस बज के छियालीस मिनट पर, टेन फोर्टी सिक्स पी एम पर। उसके अकॉर्डिंग जो उन्होंने सिटी दिया है, हर एक कैंडिडेट को वही दिया है जो उनका प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन सेंटर था, या प्रीलिम्स में जो इनको सिटी दी गई थी वही सिटी है। एक चीज़, या तो ये चेंज हो सकता है, हो सकता है ये मॉडिफाई हो जाए, दोबारा से आए, तब हम सोच सकते हैं कि आपको जो मेजर चार सिटीज़ है वो दें। ऐसे चांसेस हैं। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि यही होगा या फिर कुछ और होगा, क्योंकि अभी हमें नहीं पता है। पिछली बार कोई और एजेंसी करा रही थी, इस बार कौन करा रहा है, एनटीए करा रहा है। तो अभी हमें नहीं पता है कि ये सिर्फ चार सिटी में एग्जाम कंडक्ट कराएंगे या उन सब जगह कराएंगे जहां पर प्रीलिम्स हुआ था।
मेरे अकॉर्डिंग ये उन सब जगह कराएंगे जहां पर प्रीलिम्स हुआ था। क्यों? क्योंकि इस बार बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जो आपका मेंस एग्जाम के लिए क्वालिफाई हुए हैं, मतलब कि ऑलमोस्ट ग्यारह हज़ार से ज़्यादा कैंडिडेट्स शॉर्टलिस्ट किए गए हैं मेंस एग्जाम के लिए। तो अब ऐसा तो है नहीं कि हर हर स्टेट से कैंडिडेट्स को ये सिर्फ उन चार मेट्रो सिटीज़ में भेजेंगे, ऐसा नहीं है। तो ये जहाँ पर भी आपका प्रीलिम्स का एग्ज़ाम हुआ है, जिसने भी अपना प्रीलिम्स का एग्ज़ाम जिस सिटी में दिया है उसको मेंस का एग्जामिनेशन सेंटर उसी सिटी में मिलेगा। ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ चार सिटी आपको ये देंगे। तो जो अभी हो सकता है कि ये मॉडिफाई कर दें, मॉडिफाई करने के बाद जो नया आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा उसमें हो सकता है यहाँ पर ये डेट चेंज हो जाए। ठीक है दोस्तों, ये जो यहाँ पर प्रीलिम्स का आपका डेट दिखा रहा है ना, ये प्रीलिम्स एग्जाम आपका हो चुका है 21 दिसंबर 2023 को, आपको डेट शो कर रहा है ये प्रीलिम्स एग्जाम की, बट यहाँ पर ये डेट चेंज हो जाएगी। हो सकता है कि कुछ इनकी वजह से इनका कुछ टेक्निकल फॉल्ट हो, जिसके लिए जाने जाते हैं हमेशा ये कुछ ना कुछ ऐसे इस तरह की सिली मिस्टेक्स करते रहते हैं। ऑब्वियस है, अगर आप गलती करते हो तो एटलीस्ट उसको एक्सेप्ट करो कि हाँ हमने गलत किया है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लो, तब तो आप पर लोग भरोसा करेंगे। आप रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते नहीं हो, फ़ोन कॉल्स कोई करता है तो उठाते नहीं हो, ईमेल पर रिप्लाई नहीं करते हो, और रिप्लाई करते हो तो वही रटा रटाया सेंटेंस बोलते हो, तो ऐसे नहीं चलता है। आप क्लियरली रिस्पॉन्सिबिलिटी लो, हाँ ये मिस्टेक हुआ, एक नोटिस डालो कि हमारा मिस्टेक था, हम इसको फर्दर नए नोटिस के थ्रू आपको बता रहे हैं। ऐसा कुछ भी नहीं करते हैं ये। जितनी बार भी इनसे मिस्टेक्स होती, ना तो कोई नोटिस देते हैं, ना कोई इन्फॉर्मेशन, कुछ नहीं देते हैं। बस जैसे तैसे समझ में आ रहा है, वो बताया ना मैंने कि बस जैसे तैसे कूड़ा करकट है, बस भर लो, रिक्रूटमेंट प्रोसेस को कंप्लीट करो। तो ये इनका एक बहुत बड़ा, एक तरह से बोला जाए तो इनका बहुत बड़ा ये फॉल्ट है, बहुत बड़ी गलती है जो ये शुरुआत से करते आ रहे हैं। अब देखिए दोस्तों क्या है, आप लोग ये मान के चलिए कि जो आपका एग्जामिनेशन सिटी आएगा वो आपको वही मिलेगा जो प्रीलिम्स एग्जाम में मिला है। ये जो आपका सिर्फ यहाँ पर जो आपको डेट दिखा रहे हैं, जो डेट आपको 21 दिसंबर 2023 दिखाई जा रही है, ये चेंज हो जाएगी थोड़ी देर में, हो सकता है मॉडिफाई हो जाए, नहीं थोड़ी देर में होगा तो एक दो दिन में करेंगे, क्योंकि सोते से जागते हैं ये तो थोड़ा इनको टाइम लग जाता है, तो हो सकता है कि इनको एक दो दिन इसको चेंज करने में लग जाए। या तो ये डेट चेंज करेंगे, या फिर देखो डेट तो चेंज होनी ही होनी है, या फिर डेट के साथ साथ ये भी चेंज करेंगे, बट मेरे अकॉर्डिंग ये चेंज नहीं होगा, ये आपका यही रहेगा, सिर्फ और सिर्फ जो आपका डेट है वो डेट चेंज होगा, बाकी जो आपका सिटी है वो वही रहेगा जहां पर आपने प्रीलिम्स का एग्ज़ाम दिया। अब देखते हैं कि ये जो नया जो आपका एडवांस सिटी इंटीमेशन स्लिप ये देते हैं, क्योंकि अपडेट करेंगे, अपडेट करके वहाँ पर 25 जनवरी 2024 डालेंगे, तो अब हमको ये देखना है कि जो ये अपडेट करेंगे, अपडेट में ये जो नया आपको स्लिप देंगे एडवांस सिटी इंटीमेशन स्लिप, उसमें देखना है कि ये कौन सा आपका सिटी देते हैं, या बोल सकते हैं क्या आपको एग्जामिनेशन सेंटर दिया जाता है।
अगर दोस्तों आपके में भी, जिन्होंने भी प्रीलिम्स क्वालिफाई किया है, आपके सब में भी क्या यही डेट आ रही है? अगर आ रही है तो आप कमेंट करके बताइए कि सर मेरे में यही डेट आ रही है। और अगर आपके में चेंजेस हो चुका है, हो सकता है आपके में 25 जनवरी 2024 आ रहा हो, और आप हमें कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि क्या जो आपको सिटी मिला है वो सिटी यही है जो आपका प्रीलिम्स एग्ज़ाम का था। ठीक है, बाकी पढ़ाई अपनी चालू रखिए, किसी भी तरह का कोई भी डिस्ट्रैक्शन नहीं होना चाहिए इन सब चीज़ों से लेकर के। ये सब होता रहता है एनटीए की, ये समझ लीजिए कि उनकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी का हिस्सा है ये। ठीक है, बाकी आपका जो टारगेट है वो आपका टारगेट होना चाहिए, मेंस एग्जाम क्वालिफाई करना है, दैट्स इट. और कोई जानकारी कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको एग्जामिनेशन सिटी क्या मिला है और जो आपका एग्जामिनेशन डेट है वो क्या आपके इसमें आया है। ठीक है, so thank you very much and thank you for watching.